Hey guys, तो जैसे कि आप लोग जानते हैं विंटर सीजन है और हमारी शादी पार्टी का प्रोग्राम भी आए दिन आता ही रहता है। तो इसी वजह से कई बार क्या होता है कि जब हम लोग मेकअप वगैरह करने लगते हैं तो काफ़ी लोगों की स्किन पर क्या होता है कि बाद में स्किन पर मेकअप के कारण हमारी स्किन पर दाने जैसे acne जैसी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो जाती है क्योंकि कभी कभी क्या होता है कुछ लोगों को मेकअप प्रोडक्ट ना सूट नहीं करते। तो इन्हीं इन्हीं सारी मतलब एलर्जी से बचने के लिए आप अपनी स्किन को कैसे स्मूथ और टाइट बना सकते हैं, स्किन को अच्छा रख सकते हैं। तो उसके लिए ना गाइज़ मैं हमेशा अपना एक मॉर्निंग रूटीन जो है उसे आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी, जो मैं अक्सर करती हूँ गाइज़। अगर आप चाहें तो उसे होम रेमेडीज़ के साथ भी कर सकते हैं। अगर आपके घर में कॉफ़ी पाउडर है तो आप कॉफ़ी पाउडर लें एक चम्मच, एक चम्मच उसमें कच्चा दूध मिलाएं और उसके साथ अपने फेस की मसाज करें। तो उससे क्या होगा, डेड सेल्स निकल जाएंगे, मेकअप की जो एलर्जी आपकी स्किन पर हो जाती है वो दूर हो जाएगी और साथ के साथ आपकी स्किन जो है क्लीन हो जाएगी, ठीक है। तो ये इतना अच्छा मतलब आपका रूटीन बन जाएगा, आपका जो है मॉर्निंग रूटीन बन जाएगा। अगर आपने एक दिन छोड़कर बीच में एक दिन ये चीज़ें की तो आप देखेंगे कि आपकी स्किन दिन पे दिन निखरती भी चली जाएगी। और अगर आपकी स्किन पर acne प्रॉब्लम है, तमाम तरीके की ब्लेमिश प्रॉब्लम है, तो वो बड़ी आसानी से दूर हो जाएगी। तो गाइज़ उसके लिए आपने करना क्या होगा, आपको लेना होगा कोई भी माइल्ड स्क्रब। जी हाँ गाइज़, कोई भी आपका मार्केट का स्क्रब हो सकता है। अगर आप होम स्क्रब बनाएं तो आप घर के ही बनी चीज़ों से भी इसको कर सकते हैं, वरना अगर आपके पास में आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है कि आपको रेमेडी बनाने के लिए, तो आप क्या करेंगे, मार्केट का स्क्रब ले लेंगे जो बिल्कुल माइल्ड होना चाहिए। उसके साथ में आपने करना क्या है, आपको करनी है नहाने से पहले अपने फेस की मसाज। जी हाँ गाइस, क्योंकि नहाने से पहले जब आप इस मॉर्निंग रूटीन को अपने साथ में केयर में ले लेंगे तो उसके बाद सारी चीज़ें आप लोगों के लिए बहुत आसान हो जाएंगी। क्योंकि कुछ लोग बोलते हैं ना कि हमें टाइम नहीं होता, हम नाइट में नहीं कर सकते या ठंड बहुत ज़्यादा होती है। तो गाइस आप नहाने से सिर्फ दस मिनट पहले इतना कुछ कुछ कर लेना तो आपकी स्किन की सभी तरीके की समस्याएँ दूर होनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो उसके लिए देखिए गाइस, तो इसी तरीके से अपने फेस की मसाज करनी है और फिंगर पॉइंट्स के साथ में गाइस आप मसाज करेंगे। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है गाइस तो आपको क्या करना है, अपने फिंगर्स को बहुत ही स्मूथली अपने फेस पर चलाना है, यानी राउंड सर्कल में, ठीक है। इससे क्या होगा ना गाइस, डेड स्किन तो निकलेगी, साथ के साथ ब्लड सर्कुलेशन भी हो रहा है स्टार्ट हो जाएगा, चलना शुरू हो जाएगा, तो आपका फेस ना ग्लो भी करना शुरू कर देगा। गाइस ये इतनी अच्छी चीज़ है, अगर आपने इसको, अब मैंने आपको जैसे शुरुआत में बताया, आप चाहें तो होम रेमेडीज से भी शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास होम रेमेडी रेमेडीज़ बनाने का समय नहीं है तो आप कोई भी स्क्रब मार्केट से खरीद लीजिए। सबसे सिंपल स्क्रब आता है एवर यूथ का, आप वो भी ले सकते हैं। मेरे पास सेनोरा का है तो ये मुझे बहुत सूट करता है। जो भी आपको सूट करता हो, जिस कंपनी का भी आपको सूट करता हो, आप वो स्क्रब ले लेंगे और एक ले लेंगे गाइज आप डी टेन पैक, ठीक है। तो ये दोनों ही चीज़ें ना आपके फेस पर वो मिसाल यानी कि वो लुक देने वाली हैं जो एक फेशियल से कराने के बाद में आता है। सभी लोग आपसे पूछने लग जाएंगे दीदी कहाँ फेशियल कराया आपने। तो बस ये छोटी सी छोटी छोटी ट्रिक अगर आप फॉलो करते हैं, ये मॉर्निंग रूटीन फॉलो करते हैं, तो आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी, आपको acne वाली प्रॉब्लम तो पूरे तरीके से दूर हो जाएगी। क्योंकि गाइस एक्सेस ऑयल होता है हमारी स्किन पर, वो कंट्रोल हो जाता है, वो निकल जाता है, तो स्किन अपने आप दमकने और चमकने लग जाती है। काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम्स होती है, काफ़ी लोगों को मैंने देखा है कि पार्लर में आती हैं थ्रेडिंग वगैरह करा लेती हैं तो उनको एलर्जी होती है तो उनको वाइट वाइट स्पॉट वाले दाने आ जाते हैं जिनमें छोटा छोटा पस बन जाता है। तो गाइस आपने करना क्या है, घर जाना है, घर जा करके सबसे पहले फेस वॉश करना है। थ्रेडिंग वगैरह करने के बाद में भी फेस वॉश करने के बाद में गाइस आपने कोई भी स्क्रब लेना है और इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से स्मूथली आपको अपने पूरे फेस की मसाज कर लेनी है। ठीक है गाइस, तो ये छोटी सी चीज़ ना आपको तमाम तरीके की परेशानी दूर कर देगी, क्योंकि आपको इसको अपने रूटीन में लाना है। ठीक है, अगर आप इस ट्रिक को अपने रूटीन में लाते हैं तो आपकी सभी तरीके की समस्याएं आपके चेहरे से निकल जाएंगी और आपको किसी भी तरीके की, जैसे कहते हैं ना, झाइयाँ जैसी प्रॉब्लम, पिगमेंटेशन है, इनका सामना नहीं करना पड़ेगा। क्योंकि गंदगी जब स्किन से निकल जाती है, एक्सेस ऑयल आपकी स्किन से निकल जाएगा तो ये चीज़ें होनी ही बंद हो जाएंगी। और जब आपका ब्लड सर्कुलेशन चलने लगेगा तो जो आपका पिगमेंटेशन है वो भी धीरे धीरे रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, स्किन एक लेवल में आ जाएगी, एक टोन में आ जाएगी। अब आपने करना क्या है गाइस, जो फर्स्ट स्टेप आपने स्क्रब का किया उसको अच्छे से आपको गुनगुने पानी से क्लीन कर लेना है। ठीक है, तो अब यहाँ पर बारी आ जाती है मेरे डिटेन पैक की, जिसे मैं अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लूँगी। गाइस आप कोशिश करें कि आप जो है अपने गर्दन तक, जहाँ तक आपका हाथ पहुँच जाए अपनी बॉडी पे, वहाँ आप इसे कर सकते हैं। ठीक है, तो ठंड काफ़ी ज़्यादा हो रही थी और मैं वीडियोस भी रेगुलर नहीं ला पा रही थी, उसके लिए I am very sorry guys. तो मैंने सोचा क्यों ना आ, मुझे प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि मैं अक्सर थ्रेडिंग वगैरह कराती हूँ या बहुत ज़्यादा मेकअप रूटीन चलता रहता है, तो क्या होता है कि मुझे acne की प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैंने सोचा यही ट्रिक आप लोगों के साथ में मैं शेयर भी कर देती हूँ। ठीक है, तो आपके साथ भी ये सारी चीज़ें होनी बंद हो जाएगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो है ये डिटेन मास्क लगा लिया है। आपने इसको लगा लेना है 10 से 15 मिनट के लिए। लगा करके मैंने छोड़ दिया था गाइस दस से पंद्रह मिनट के लिए। और अब मैं अपने पास जो है ये मेरे पास टॉवल है जिसको मैंने गुनगुने पानी में डिप किया और उसके साथ में क्लीन कर रही हूँ। ठीक है, आप चाहें तो जब आप 10 मिनट इस पैक को लगा लें, ड्राई होने के बाद में आप इसकी मसाज करके भी इसको अपने स्किन से निकाल सकती है। ठीक है, तो मैंने यहाँ मसाज नहीं किया, डायरेक्टली निकाल रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है मेरी स्किन पर। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली है तो आप मसाज करके ही कोई भी फेस पैक आप लगाते हैं तो उसे निकाल लें। ठीक है, कोशिश करें कि आपके पास में डिटेन पैक होना चाहिए। गाइस डिटेन बहुत अच्छे से आपकी स्किन को डिटेन करता है और आपकी स्किन को स्मूथ बनाता है। तो देखिए गाइस फाइनल रिजल्ट, जो कि बहुत अच्छा लगता है। इसे करने के बाद मुझे कॉन्फिडेंस आता है और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। गाइस वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो प्लीज़ लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। So bye guys, take care, अपना ख्याल रखिए, मुझे ढेर सारा प्यार देते।